अब देखो BLACK FRIDAY की सेल चल रही है FLIPKART के ऊपर, इसका भी फ़ायदा उठा लेते हैं। FLIPKART में क्यों कौन कौन से कैमरे सस्ते हैं उन कैमरों के बारे में बात करेंगे और उन कैमरों की लेटेस्ट जो अभी की प्राइसिंग है वो आपको स्क्रीन में दिख जाएगी। So as you can see in the screen, ठीक है भैया, यहाँ पर लिखा हुआ है कैनन के आर वन हंड्रेड कैमरे के ऊपर सेल चल रहा है, थर्टी सेवन नाइन नाइन में अवेलेबल है। और जब हम इसे क्लिक करते हैं ना तो व्हाट आई सी इज की या व्हाट आई सी की चालीस हज़ार नौ सौ नब्बे में अवेलेबल है, इकतालीस हज़ार में, जो कि इसकी कहीं ना कहीं रेगुलर प्राइसिंग है। But you can get this at thirty eight nine four zero with the help of an credit card, और वो FLIPKART, एक्सिस बैंक, ये सारी चीज़ों का होना चाहिए। सो, और एच डी एफ सी के क्रेडिट कार्ड में सत्रह सौ पचास रुपये की छूट है। और आपके so this is the thing here कि अगर आपके घर में किसी फैमिली मेम्बर की क्रेडिट कार्ड है, सी ऑल बैंक ऑफर में क्लिक करता हूँ तो FLIPKART का जो एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है उस पर दो हज़ार पचास रुपये की छूट चल रही है। फेडरल बैंक ये I D F C, H D F C का है अगर किसी के पास तो उनके ऊपर उन्हें दो हज़ार से सत्रह सौ पचास की छूट मिल जाएगी। तो ऐसा है, तो क्या ये कैमरा लेना चाहिए? नहीं। देखो क्या है कि इस प्राइस रेंज पे ना और कोई नया मिररलेस कैमरा अवेलेबल है नहीं। और टू बी नोटेड, बहुत ही क्लियरली मैं कह दूं कि इसको लेकर आप ब्लॉग नहीं बना सकते हो क्योंकि इसके अंदर वेरी एंगल डिस्प्ले स्क्रीन नहीं है। बट हाँ, बेसिक फोटोग्राफी के लिए अगर आपको लगता है कि एक बेसिक फोटोग्राफी के लिए मुझे फोटोग्राफी सीखनी है तो I would like to test a camera, तो भैया टेस्ट कर लो इसको लेकर। बट लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इस एग्जैक्ट प्राइस रेंज में और कोई कैमरा नहीं अपनी किट लेंस के साथ, क्योंकि यहाँ पर आपको एक कैमरा किट लेंस के साथ मिल रहा है। सो या दिस इज इट कि भाई किसी को सीखना है फोटोग्राफी उसके लिए कैमरा, दैट्स ऑल। अभी देखो सोनी कैमरे के ऊपर भी कुछ एक डील्स चल रही है, क्योंकि यहाँ पर जो जेड वी टेन की प्राइस मुझे दिख रही है वो fifty thousand nine eighty nine है। ऑल्दो देखो फिफ्टी टू में इसकी बॉडी मिल जाती है, so of course you are getting some discount. I am going to tag in the screen too कि आपको एक अंदाजा मिल जाए। अगर मान लो इस वीडियो के बाद प्राइस हाइक हो गई तो आपको स्क्रीन में वो हाइक प्राइस भी दिख जाएगी। तो भैया उसके बाद क्लिक करना नहीं करना आपकी मर्जी, बट एट दिस मोमेंट अगर आप हमारी वीडियो देख रहे हो तो of course at least you are getting two thousand rupees discount. अब दूसरा यहाँ पर एफ एक्स थ्री के ऊपर इन्होंने थोड़ा सा डिस्काउंट लगाकर रखा हुआ है, तीन लाख अड़तीस हजार के एफ एक्स में एफ एक्स थ्री की बॉडी है। सो या it is available, but again F X three mark two की रूमर्स भी चल रही मेरे दोस्त, तो दो से तीन महीने चार महीना वेट कर सकते हो। तो either F X three mark two और something related to that level का कोई कैमरा अनाउंस होगा इन सोनी, एक अच्छे कैमरे की अनाउंसमेंट हो सकती है, most probably the F X three mark two और the F X six. F X six mark two आता है तो एक हायर प्राइस रेंज पे फिर भागेगा, but again, uh, this is it, ठीक है। So the thing is that कि अभी हम बाकी कैमरों के ऊपर देखें तो इन्होंने ए सिक्स सेवन जीरो जीरो कैमरे में अठारह से एक सौ पैंतीस एम एम के लेंस के साथ एक लाख तिरपन हजार नाइन एट्टी, मतलब एक चौवन में दे रहे हैं। थोड़ा तो डिस्काउंट मिल रहा है मेरे दोस्त, और सिर्फ चार बॉडी बची है इस वक्त जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो पता नहीं आप जब देखोगे इस पर्टिकुलर वीडियो को तो कितनी बॉडी यहाँ पर बची हो, शेष हो। सो Buy it if you like it. और ए सिक्स वन जीरो जीरो कैमरे की प्राइसिंग मुझे बड़ी यहाँ पर इंटरेस्टिंग लग रही है, पचास हज़ार में अवेलेबल है ये। दो तीन हज़ार तो भैया सब में छूट लगा कर दे रहे हैं, इसमें कोई शक बात शक नहीं है। पचास हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपए, हम अपने पैसे और रुपए कैसे छोड़ दें, तो पचास हज़ार चार सौ अट्ठासी, maybe I am pronouncing it correctly ना, बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे हैं सर कम्प्लीटली हिंदी में बोलो, तो ये है। तो ये it is good camera. Six one zero zero camera ले या जेड वी टेन ले ले, दोनों पचास पचास में है, कुछ सौ का अंतर है। तो देखो Z V ten two is an amazing camera for content creators, यानी कि product showcase mode, auto framing, face exposure priority, headphone jack, gyro based image stabilization, ये सारी चीजें कंप्लीटली मिसिंग है A six one zero zero कैमरे में, सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड कैमरे में, जो इसकी बॉडी एग्जैक्टली फिफ्टी के पे अवेलेबल है। But what does this have is a electronic view finder और द ई वी एफ। सो जिनका सत्तर से अस्सी परसेंट काम है फोटोग्राफी का, ठीक है, और उनको ये लग रहा है कि मैं कौन सा कैमरा खरीदूं इस पचास हजार के रेंज में, तो भैया कोई कैमरा अवेलेबल नहीं है with E V F, then this is, तो ये six one zero zero camera available है, but again not with the kit lenses, not with the kit lenses, तो आपको एक एक्स्ट्रा लेंस तो लेनी ही पड़ेगी, कोई भी प्राइम ले सकते हो। मेरी पर्सनल फेवरेट तो सिग्मा की ट्रायो है भैया, बट वो कोई सस्ती नहीं है, तो सोनी की पचास एम एम की लेंस थोड़ी सी सस्ते प्राइस पे अवेलेबल है, so you can try also. सोलह से पचास एम एम के लेंस के साथ अपना A six seven zero zero camera जो है एक उनतीस में अवेलेबल है। आप मुझे बताओ कि ये कोई डिस्काउंटेड प्राइस सही में है या फिर लगभग सिर्फ एक हज़ार का हमें यहाँ पर छूट दिख रहा है। A six four zero zero mirrorless camera with eighteen to one thirty, one thirty five M M lens and its lowest price since its launch, और ये आपको एट्टी सिक्स में मिल रहा है। क्या लेना सही रहेगा? अगर आपके थोड़े भी पैसे एक्स्ट्रा है तो लगाकर आप ये six seven zero zero camera ले लो। Let me check the this combo is without a doubt amazing. अच्छा, मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ए सिक्स सिक्स जीरो जीरो कैमरे की बॉडी भी टैग कर दूंगा, बॉडी प्राइस, अगर वो किसी लेंस कॉम्बो के साथ अवेलेबल है, क्योंकि अगर A six four zero zero कैमरे के बदले ए सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड अगर अवेलेबल हुआ, बचा हुआ हुआ, तो अगर आप उसे ले लो तो एटलीस्ट आपको आई बी एस मिल जाएगी, and that's the advantage you have with that camera. So it is good, at least having an I B S is wonderful. So this is it. Okay, Z thirty की सोलह से पचास एम एम की लेंस के साथ ये सिक्सटी वन में अवेलेबल है। Of course it is generally available at sixty two, but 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 it's not written lowest price since its launch, तो मैं समझ रहा हूँ कि it's kind of a regular discount you are having, not a major discount. You are having a good discount over Z five camera with twenty four to seventy M M. Z five तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा नहीं, क्योंकि जेड फाइव जो है वो उसकी ऑटो फोकस उतनी अच्छी नहीं है। इस प्राइस रेंज में अगर आप वेडिंग फोटोग्राफी के लिए भी कैमरा देख रहे हो और जेड फाइव की आपकी बजट है तो प्लान करो जेड फिफ्टी टू लेने की, not the Z five. Z five की ए एफ उतनी अच्छी नहीं थी भाई, फ्रैंकली मैं कह रहा हूँ, अभी भी नहीं है। So don't invest your money in that, you will have frustration with that particular camera. So For A F purpose I am से अगर आपको लगता है कि नहीं मैं ए एफ संभाल लूंगा भाई, ए एफ का क्या है, तो फिर ले लो, ठीक है। But again not that good. Instead of that go with R eight और Z fifty two, camera of your choice, but not the Z five. मैं नहीं रिकमेंड कर पाऊंगा। जेड एफ में कोई डिस्काउंट चल रहा है? माय गॉड, जेड एफ में कोई खास डिस्काउंट नहीं चल रहा है। सो बेसिकली हमने बात करा कुछ एक एंट्री लेवल मॉडल्स के बारे में जिसमें जिसके जिसमें ऑफकोर्स डिस्काउंट चल रहा है। Keep your eye on the Z V ten camera. Z V ten camera एक रीजनेबल प्राइस पे अवेलेबल है, काफी रीजनेबल प्राइस पे डिस्काउंट पे चल रहा है। A six six zero zero camera अभी भी अवेलेबल है। कई लोग ये कह रहे थे कि A six six zero zero camera sir discontinue हो गया, सिर्फ इंडिया में अवेलेबल है, बचे हुए यूनिट सेल हो रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। A six six zero zero camera अभी तक डिसकंटिन्यू नहीं हुआ है। यूएस के बी एन एच स्टोर में भी अवेलेबल है, आप जाकर चेक कर सकते हो। डिसकंटिन्यू होता है तो सबसे पहले यूएस के B N H store discontinue करती है, जिसके अंदर अभी भी अवेलेबल है उनके यूनिट्स। और सोनी ने इसको लेकर कभी भी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं करा है that we are discontinuing the A six six zero zero camera six thousand six hundred whatever use. तो द थिंग इज दैट कि या the lot of discount going on और प्लान कर रहे हो कोई कैमरा लेने की इस वक्त, then of course Z V ten एक काफी अच्छी प्राइस पे अवेलेबल है for content creator. A six six zero zero camera एक अच्छी प्राइस पे अवेलेबल है फॉर फोटोग्राफर्स। नाइकॉन में कोई बहुत मेजर डिस्काउंट नहीं चल रही है। कैनन में भी कोई मुझे लोएस्ट प्राइस सिंस लॉन्च दिखा नहीं, सिर्फ आर वन हंड्रेड कैमरा अड़तीस हजार में अवेलेबल है, उस पर भी आपके क्रेडिट कार्ड ये सारी चीज लगाओगे तब। तो ये था राउंड अप एक kind of a Black Friday का। Let me know if you have more questions related to that और any other camera model और anything related to camera and lenses. I would love to answer your question. Thank you very very much for being a part of this video. Video कैसा लगा मुझे जरूर बताना।